Bahria Town Karachi के नॉन डेवलप्ड एरियाज़ को लेके आज हम वीडियो बनाएंगे और अपने कस्टमर्स को इस चीज़ की अपडेट देंगे जिन लोगों को हमने बेतहाशा प्लॉट्स यहाँ पर दिलवा के दिए हैं और इस उम्मीद से कि Bahria Town Karachi development करने में बहुत फुर्तीला है। तो आज के दिन बताते हैं आप लोगों को 125 हो, 250 हो, 500 हो, कितने एरियाज नॉन डेवलप्ड है, बहरिया ने कितना काम इन डेढ़ सालों में कंप्लीट कर दिया है और कब तक इस चीज़ को बिल्कुल रेडी फॉर पोजीशन कर देगा। तो इस वीडियो के ऊपर बात करते हैं। तो शुरुआत हम 125 गज पे करते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा बाइंग नॉन डेवलप्ड एरियाज में जब लोग करते हैं तो हमारी भी जिम्मेदारी होती है कि हम कस्टमर को अपडेट दें कि भाई जहाँ दिलवाया था वहाँ की कितनी डेवलपमेंट हो चुकी है। तो आपके सामने सारे लेटेस्ट drone shots मौजूद हैं, ये आप देख सकते हैं कि Bahria Town Karachi ने जो पिछले डेढ़ साल पहले से लेकर अगर आज तक मैं कंपेयर करूं तो हार्डली 25% काम कंप्लीट किया होगा। इसके अंदर Bahria Town Karachi ने 15 बी में तो फिर भी ज़्यादा डेवलपमेंट किए कि डैम बना दिया, वहाँ पर एक Picnic Point का एरिया बना दिया, जो कच्ची गलियाँ मतलब कुछ भी काम नहीं था वहाँ पर उसको कच्ची गलियाँ कर दिया। ये कितना खूबसूरत सा एरिया Bahria Town Karachi ने Picnic Point का बनाया और इतनी खूबसूरत बर्ड्स यहाँ पर मौजूद होती है। तो मैं ज़रूर रेकमेंड करूँगा कि आप लोग आएँ तो ज़रूर 15 बी भी चक्कर लगा लें। लेकिन खैर डेवलपमेंट को लेके बात करते हैं तो 15 बी में जो नॉन डेवलप्ड एरिया जहां बहरिया ने बिल्कुल भी काम नहीं किया हुआ था वहां फिर भी बहरिया ने कच्ची गलियां वहां बना दी हैं। लेकिन 15 ए में जो एक एरिया पहाड़ वाला एरिया है वो आज तक वैसा का वैसा ही है, बहरिया ने वहां कोई भी डेवलपमेंट नहीं की। अब क्योंकि ये एरिया सबसे ज़्यादा यहाँ पर ट्रेडिंग होती है और अभी काम तो चलो जो कच्ची गलियाँ भी की हैं वहाँ पर भी अभी कारपेटिंग होगी, फिर इलेक्ट्रिकल वर्किंग शुरू होगा, स्ट्रीट लाइट लगेंगी, तो बहुत काम अभी भी बाकी है। तो मैं तो Bahria Town Karachi से रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि इन चीज़ों को, क्योंकि आपका जो वर्किंग एक्सपीरियंस है वो इतना ज़्यादा स्पीड से करने वाला है, उसको आप इससे कंपेयर मैं कैसे करूँ कि आपकी परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छी नहीं रही है, क्योंकि जहाँ 27 की न्यू डील आई है वहाँ आपने काम खींच दिया, तो इसलिए इसके ऊपर भी नज़रसानी की जाए। इसके बाद जब हम अगली बात करते हैं तो उसमें आपके पास जो प्रश्न 28 का एरिया है, 28 का आधा एरिया जो पहाड़ की तरफ था वहाँ पर भी इसी तरीके से कारपेटिंग Bahria Town Karachi ने की हुई है, कच्चा एरिया वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर भी बहुत सारा काम जो है वो अभी होने के लिए बाकी है। ये बिल्कुल 27 के ऊपर डांसिंग फाउंटेन वाला एरिया है जहाँ पर ये नॉन डेवलप्ड एरियाज मौजूद हैं। 15 ए 15 बी की तरह यहाँ की भी जो drone shots हैं वो लेटेस्ट हमने आप लोगों के लिए कैप्चर किए हुए हैं, तो आप देख सकते हैं। तो जिस जिसका जहाँ प्लॉट है वो देख लें, एक आइडिया लगा ले कि भाई उसका कितना काम हुआ हुआ है, लेकिन अभी मजीद काम होना बाकी है। और 28 में भी एक उन्होंने Picnic Point यहाँ पर बनाया हुआ है। इसके बाद हम 25 ए और 26 ए की तरफ जाएं तो 26 ए का एक एरिया काफ़ी कंप्लीट बहरिया ने किया हुआ है और दूसरी तरफ जो दूसरा एरिया था वो आज तक इनकम्प्लीट ही है। पहाड़ अभी काटने हैं तो बहुत ज़्यादा काम, मैसिव काम अभी बहरिया की जानिब से इस 26 ए के एरिया में बाकी है। 26 ए की तो बेस्ट बात ये कि यहाँ ये इन्होंने हेड ऑफिस भी बनाया हुआ है और स्टार्ट करने वाले थे, पता नहीं किस लिए उन्होंने यहाँ पर रोक दिया। तो इसकी सराउंडिंग के एरियाज़ लोगों ने इसीलिए इन्वेस्टमेंट की कि यार इसके पास लेंगे रेट बढ़ जाएगा, लेकिन ना वो शिफ्ट हुए ना रेट बढ़ा और ना उनकी नॉन डेवलप्ड एरिया को बहरिया ने डेवलप किया। तो अल्लाह बेहतर जानता है, बहरिया इन चीज़ों से थोड़ा सा कस्टमर्स को निकाले, पोजीशन दे, कस्टमर भी वहाँ घर बनाए। जैसे छब्बीस ए में काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वहाँ घर बनाए हुए हैं। इसी तरह <laughs> जब हम बात करते हैं पच्चीस ए की, तो पच्चीस ए का एरिया अनफॉर्चुनेटली आज तक वहाँ पर मशीनरी भी बहरिया नहीं चला सका। वहाँ का पूरा एरिया नॉन डेवलप्ड का नॉन डेवलप्ड ही रखा हुआ है, जैसे इकसठ बासठ तिरसठ का है। बस इन दोनों में फ़र्क कितना है कि पच्चीस ए का एरिया पता है कि भाई हम जाके खड़े हो सकते हैं कि अच्छा भाई ये चौबीस के बिल्कुल सामने है, हम यहाँ जाके खड़े हो सकते हैं। बेशक बहरिया ने यहाँ मशीनरी नहीं चलाई हुई क्योंकि उसके बिल्कुल बैक साइड पे बहरिया ने बाउंड्री खींची हुई है। इकसठ बासठ तिरसठ में तो हम जा ही नहीं सकते। अब कब जाना हमारे लिए पॉसिबल होगा, कब बहरिया वहाँ की डेवलपमेंट करेगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। तो फ़िलहाल इन सब के रेट जानने के लिए जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये जितने एरियाज़ मैंने बताए हैं, ये घर बनाने के पर्सपेक्टिव से अभी आप लोग इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। हाँ, आपकी प्लानिंग लॉन्ग टर्म है कि आप कहते हो कि भाई पाँच साल बाद, सात साल बाद, आठ साल बाद मैं घर बनाऊंगा, तो फिर तो एक सौ पच्चीस गज़ का प्लॉट इंतहाई कम कीमत पर नॉन डेवलप्ड एरियाज़ हैं, आप ले सकते हैं। इसकी प्राइसेस जो हैं वो हमारी वेबसाइट के ऊपर मौजूद हैं, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। अब हम ढाई सौ गज़ की बात करें तो ढाई सौ गज़ में कोई इतने ख़ास प्रेसेंट्स मौजूद नहीं है, सिर्फ वही एरियाज़ जो कि बाउंड्री के पास थे, जिसमें सैंतालीस का एक छोटा सा टुकड़ा है, वो भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। आपका जो चालीस का एरिया है स्पोर्ट्स सिटी की तरफ, ये एक बहुत ज़्यादा अंदर जाकर है, ये काफ़ी टाइम तक नॉन डेवलप्ड ही रहेगा, क्योंकि बहरिया को भी पता है यहाँ पर डेवलपमेंट करने के बावजूद भी लोगों ने घर तो बनाना नहीं है। लेकिन ये पॉइंट नहीं है कि बहरिया ना करे, लेकिन बहरिया ने क्योंकि पैसे सारे ले लिए तो बहरिया का फ़र्ज़ बनता है कि ये इस जगह की डेवलपमेंट का काम कंप्लीट कर ले। इसके बाद जब हम पाँच सौ गज़ में आते हैं ना, तो पाँच सौ गज़ में प्रेसेंट थर्टी थ्री का एरिया है जो कि नॉन डेवलप्ड है, ये भी लिंक्ड है उस बाउंड्री के सराउंडिंग वाला एरिया जो बाउंड्री के सराउंडिंग में आ गया था, इसलिए वो एरिया काफ़ी ज़्यादा नॉन डेवलप्ड एरिया में मौजूद है। यहाँ Bahria Town Karachi ने कंपेरेटिवली बाकी सारे प्रेसेंट से ज़्यादा यहाँ पर काम ज़्यादा किया है और प्रेसेंट थर्टी सेवन भी है जहाँ पर नॉन डेवलप्ड एरियाज़ आज भी मौजूद हैं। देखें Bahria Town Karachi इन सब चीज़ों को कब तक कंप्लीट करता है। लेकिन इन सब चीज़ों में मैं फाइनल करता हूँ वीडियो को, सिर्फ एक चीज़ है, जितने भी नॉन डेवलप्ड एरियाज़ हैं बहरिया आप लोगों को पोजेशन लेटर्स नहीं भेज रहा। नुकसान आपका है क्योंकि पोजेशन के चार्जेस इंक्रीज़ होते जा रहे हैं और बहरिया जब उस मोमेंट आप लोगों से पोजेशन चार्जेस कॉल आउट करेगा तो वो जो इंक्रीज़ किए हुए उस दिन का रेट होगा वो आपसे चार्ज कर रहा होगा। तो आज मार्केट में डिस्काउंट्स भी अवेलेबल हैं, पुराने रेट भी हैं, तो इंतज़ार मत करें, आप चार्जेस अपने पे करके आप बैठ जाएं। बैठे हुए तो आप आज भी हैं ना, और ये चार्जेस पे तो करने ही करने हैं, तो इसलिए जो लोग पे करना चाहते हैं वो HOUSING ASSOCIATES से राब्ता कर सकते हैं। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, नीचे दिए हुए चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वेबसाइट को जाके एक्सप्लोर करें, आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर मिलेंगी। खुदा हाफिज़।